हेलो एवरीवन, देखिए अब क्वेश्चन नंबर सेकंड। देखो क्वेश्चन नंबर सेकंड में क्या कहता है, कहता है the triangular side walls of a flyover. Flyover पता है ना आपको, ठीक है, जैसे आजकल तो बड़े बने हुए हैं हाईवेज पे फ्लाईओवर, ठीक है ना। आप ऐसे जा रहे हो, ठीक है, और आपके ऊपर क्या है, फ्लाईओवर बना होता है सड़क के इस तरीके से, ठीक है। कैसे बताऊं, जैसे आप इधर जा रहे हो, ठीक है, तो आप कैसे ऊपर से भी एक क्या होगा, ब्रिज टाइप जिसको बोलते हैं ना, ठीक है ना, ठीक है, तो वो चीज़ समझो, ठीक है। ब्रिज तो नॉर्मली हम बोलते हैं कि उसके नीचे से पानी जा रहा होता है, तो फ्लाईओवर क्या होता है कि नीचे से सड़कें भी हैं, ठीक है ना। क्लियर, समझ में आ रही है बात, ठीक है। तो ये चीज़ जो है फ्लाईओवर इस तरीके से बना हुआ है, जैसे कि हो सकता है ये रोड, इसके नीचे से भी गाड़ियाँ चल रही हैं, ठीक है, और ये ऐसे एक फ्लाईओवर है जिसके ऊपर क्या है, गाड़ियाँ चल रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, एक ट्रायंगुलर साइड वॉल है, ये देखो ट्रायंगुलर साइड वॉल्स हैं, इधर भी हैं इधर भी हैं, ठीक है, एडवर्टाइजमेंट के लिए कि इधर एडवर्टाइजमेंट वगैरह हो जाती है, ठीक है, समझ पा रहे हो। कहते हैं the sides of the walls are 122 metre है, और एक कितनी है 22 मीटर, और एक कितनी है 120 मीटर। ये बेसिकली ये क्या है, एक ट्रायंगल बन गया ये। तो अगर मैं इसको यहाँ बनाऊँ अलग से, इस तरीके से है ये बड़ा सा करके ये, ठीक है, ये एक ट्रायंगल की डायमेंशंस दी हुई है, 120 मीटर है, ये कितना है 22 मीटर है, और ये है 122 मीटर। क्लियर। तो अब ये एडवर्टाइजमेंट वाली वॉल हो गई, ठीक है जी। कहते हैं the advertisements yield an earning of rupees 5000 per metre square. मतलब क्या कह रहा है यहाँ पर कि जो अर्निंग है, जो यानी कि एक तरह से कॉस्ट है यहाँ पर, या रेंट है जो यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट लगाने का, वो कितना है, 5000 रुपीज़ है पर मीटर स्क्वायर का, पर ईयर के लिए, पर मीटर स्क्वायर का है एक साल के लिए। एक साल के लिए अगर आपको यहाँ 1 मीटर स्क्वायर पर एडवर्टाइजमेंट करनी है तो 5000 रुपीज़ देने हैं, ठीक है। लेकिन अब मीटर स्क्वायर यहाँ पर बोल दिया उसने, है ना, पर मीटर स्क्वायर। अब यहाँ पर कितने मीटर स्क्वायर है ये तो हमें नहीं पता, तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा बताओ, क्या करना पड़ेगा, सोचो। देखो ना यहाँ पर क्या बोल रहा है आपको, a company hired one of its walls for 3 months, ठीक है जी, एक कंपनी ने हायर किया वॉल को कितना, 3 मंथ्स के लिए, ठीक है जी, 3 मंथ्स के लिए हायर किया है, ठीक है। How much rent did it pay. अब देखो ठीक है, 3 मंथ के लिए हम निकाल देंगे कितने पैसे देने हैं उसको, लेकिन अभी इतनी बात समझो कि हमें इसमें करना क्या है। हमें इतनी बात पता चल गई कि ये मीटर स्क्वायर के हिसाब से यहाँ पर जो है कॉस्ट बताई हुई है, तो यानी कि इसका भी मीटर स्क्वायर हमें पता होना चाहिए सबसे पहले तो ये बात है। तो वो मीटर स्क्वायर हम देख लेते हैं कि कैसे करनी है, बताओ समझ पा रहे हो या नहीं, बता दो, ठीक है। अब यहाँ पर कई बच्चे क्या पूछते हैं कि यहाँ से तो हमें साफ पता चल रहा है कि ये क्या है, हमारी हाइट है, और ये क्या है, हमारा बेस है, तो क्या हम 1/2 बेस इंटू हाइट से कर सकते हैं? अभी देखना, अभी पता चलेगा। देखो सबसे पहले हम इसके जो है solution में चलते हैं। सबसे पहले तो हमें इतना तो पता चल गया ना कि एरिया ऑफ ट्रायंगल जरूर निकालना है अभी इसमें, एरिया ऑफ ट्रायंगल या एरिया ऑफ वॉल, ठीक है। वो हम कैसे निकाल लेंगे अगर हम समझे तो, जो हमारे पास फॉर्मूला है हीरोन्स के according, S S minus ए, एस माइनस में बी एंड एस माइनस में सी। मान लो ये हमारे पास इसमें क्या करें हम, ये हमारे पास ए है मान लो, ये बी हो गई, ये सी हो गई साइड, ठीक है। अब एस हमें पता है सेमी पेरीमीटर, वो क्या होता है, ऑल साइड्स का सम डिवाइड बाय 2। तो ये कितना बनेगा बताओ, ए प्लस में B plus C divide by 2, that is 122 plus में 120 प्लस में 22 डिवाइड बाय 2। ऐड कर लो जरा इनको, 122, 120 और 22, 2 2 4, 2 2 4 और 2 6, और ये कितना आ गया 2, 264 डिवाइड बाय 2, ये कितना आ जाएगा 2 1 ज़ा 2 3 ज़ा 2 2 ज़ा, तो ये 132 मीटर आ रहा है इसका एस, ठीक है जी। इतनी बात ये अलग कर दिया मैंने यहाँ से, ठीक है। अब यहाँ पर आ जाओ एरिया ऑफ वॉल वाले में हमारे पास एस कितना है 132, फिर 132 माइनस में ए कितना है 122, फिर क्या है हमारे पास 132 एस, फिर बी माइनस करो 120, फिर अगेन एस 132 माइनस में सी कितना है हमारे पास 22 है, क्लियर। तो देखो ज़रा अब यहाँ पर 132 इंटू में 132 में से 122 माइनस करोगे तो कितना आएगा हमारे पास 10 आएगा, देख लेना करके 10 आएगा। और 132 में से 120 माइनस करोगे तो कितना आएगा 12 आएगा। और 132 में से 22 माइनस करोगे तो 110 आएगा, ठीक है। Herons Formula से कर रहे हैं, अभी देख लेंगे उसके अकॉर्डिंग भी 1/2 बेस इंटू हाइट के अकॉर्डिंग भी सेम आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। पहले इसको समझो। अब देखो जरा यहाँ पर हमें पता चल गया, या तो इनके क्या करो प्राइम फैक्टर्स निकाल लो, नहीं तो जैसे मैंने आपको ट्रिक बताई थी। देखो 132 के अभी इजीली हमें समझ में नहीं आ रहे, तो अगर मैं 132 के बनाना चाहूँ, क्योंकि यहाँ से तो ये easy बन रहे हैं हमारे पास। देखो ये 10 है ना और ये 110 है, तो यहाँ मुझे पता है 11 इंटू 10 करूँगा तो 10 के लिए तो एक पेयर बन गया, ये वाले 10 के लिए। 12 को ऐसे ही रहने दो चलो अभी, और ये 10 ये है, इन चारों को तो मैंने ऐसे लिख लिया क्योंकि 10 का और 10 का ये पेयर बन गया हमारे पास, है ना। 132 का देखते हैं। देखो अगर हम इस तरीके से करें 2 6 ज़ा 12, 2 6 ज़ा 12, अब मुझे पता चल रहा है यहाँ पर कि क्या आ रहा है, ये 66 आ रहा है। तो इसका मतलब इसको मैं 11 से कर सकता हूँ। क्यों 11 से मैंने डायरेक्ट किया, 3 से क्यों नहीं कर दिया? क्योंकि मुझे यहाँ दिख रहा है कि ये 11 आ रहा है, है ना। तो इसका 11 में फैक्टर देखा हमने तो 11 6 ज़ा, ठीक है। और अब ये 2 3 ज़ा करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल 6 1 करो। मैं नॉर्मली आपको बता रहा हूँ इस तरीके से। किससे क्या फ़ायदा हुआ, 11 का एक बन गया हमारा 11 के साथ इधर, और ये 6 2 ज़ा 12, मतलब 132 को मैं ये लिख सकता हूँ ना 11 इंटू में 12, तो ये मैं यहाँ लिखता हूँ, देखो 11 इंटू में 12। इससे फ़ायदा क्या हुआ, ये बन गया पेयर, ये 12 वाला बन गया और ये 10 वाला बन गया। तो मतलब आप इस easy इस तरीके से कर सकते हो, नहीं तो पूरा प्राइम फैक्टर्स लो, सभी के निकाल लो, फिर पेयर बनाओ, बहुत लंबा प्रोसेस है।
है ना। तो यहाँ पर हमें बेसिकली हम आपको ये नहीं सिखा रहे कि स्क्वायर रूट कैसे निकालते हैं, हम तो क्वेश्चन कर रहे हैं, स्क्वायर रूट तो आना चाहिए आपको पहले से ही। यहाँ बस मैं आपको नई चीज़ क्या बता रहा हूँ कि इस तरीके से आपने बड़े फैक्टर देख लेने हैं जो कि यहाँ पर पेयरिंग में बन जाएँ, तो आपका टाइम बचेगा ना। ये थोड़ी सभी की प्राइम फैक्टराइजेशन करने बैठ जाएंगे यहाँ पर। तो देखो 11 का पेयर बना, एक 12 का और एक 10 का, तो ये कितना answer आ गया, answer नहीं आया सॉरी, अभी एरिया आया। ये तो हमें पता चल गया ना एरिया क्यों निकाला, क्योंकि उसने मीटर स्क्वायर के हिसाब से जो है यहाँ पर बताया हुआ है जो रेट है एडवर्टाइजमेंट वाला, तो उसके अकॉर्डिंग फिर यानी कि मुझे एरिया ही निकालना पड़ेगा पहले तो। तो ये देख लो कितना हो गया हमारे पास, 11 इंटू 10 110 और 12 है ना, 11 इंटू 12। देखो अब साफ पता चला मुझे, 11 इंटू 12 ही लिखा था ना 132 को, या नहीं लिखा था? 11 इंटू 12 132, 132 को 10 से मल्टीप्लाई करोगे तो 1320 आएगा और मीटर स्क्वायर आएगा, ठीक है। क्लियर है इतनी बात या नहीं है बता दो जरा, सिंपल सी बात है, ठीक है। अब देखो जरा, अगर मैं यहाँ पर देखूँ कि 1 मीटर स्क्वायर का जो रेंट है एक साल का वो कितना है, 5000 रुपीज़ है, ठीक है। और हमारा कितना है 1320 मीटर स्क्वायर है, तो इसका एक साल का कॉस्ट कितना आएगा रेंट, 5000, एक मीटर स्क्वायर का, तो इतने मीटर स्क्वायर के लिए क्या करोगे, मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है। तो हमारा answer आ जाना चाहिए या नहीं, ठीक है, क्लियर है। तो इसको ऐसे ही रहने दो। अब मैं अगर यहाँ बात करूँ आपके लिए कि उसने तो बोला है 3 मंथ्स के लिए रेंट बताना है आपको, 3 मंथ्स के लिए। तो देखो 3 मंथ्स के लिए जब आप करोगे तो फॉर 3 मंथ्स क्या करोगे आप, जो भी ये एक साल का रेंट आया जो भी ये रुपीज़ में, अभी इसको सोल्व इसलिए नहीं किया कि यहाँ पर कुछ हो जाएगा इसका फ़ायदा। देखो 1320, तो इतने रुपीज़ तो क्या थे हमारे इतने मीटर स्क्वायर के एक साल के थे, पर ईयर की बात हो रही थी, एक साल यानी कि 12 मंथ्स के पैसे हैं, हमें चाहिए 3 मंथ्स के। तो 3 मंथ्स के लिए क्या करोगे बताओ, 3/12। ऐसे क्या क्यों किया होगा हमने 3/12 बताओ। देखो खुद अभी मैंने आपको बताया इतने जो ये पैसे हैं आपके वो कितने साल के लिए, एक साल के लिए, एक साल मतलब 12 मंथ्स के लिए है, है ना। अब इतने पैसे अगर 12 मंथ्स के लिए हैं तो इसमें एक महीने का रेंट बताओ कैसे निकालोगे आप। आप क्या करोगे, जो भी ये रेंट है 5000 इंटू में जो भी आएगा इसको करके, ठीक है। अगर मुझे एक महीने का इसमें रेंट चाहिए तो मैं डिवाइड बाय 12 कर दूंगा, क्योंकि ये वाले तो कितने हैं 12 महीनों के हैं, तो अगर एक महीने का रेंट चाहिए तो 12 से डिवाइड करूंगा, तो ये एक महीने का रेंट आया, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई कर दूंगा किसने, 3 से, तो हमारा क्या देगा, 3 मंथ्स का रेंट आ जाएगा। तो इसलिए 3/12 किया इसको, समझ रहे हो, 3 मंथ्स हैं तो 3/12 इस तरीके से मल्टीप्लाई किया है। ये समझ में आनी चाहिए आपको बात कि 3/12 क्यों कर दिया, रटना नहीं है इसको, समझो। सिंपल सी बात है, कोई चीज़ है जो आपकी वो 12 महीनों के लिए है, ठीक है, तो उसमें एक महीने के लिए कितना होगा, 12 से डिवाइड कर दोगे तभी एक महीने का आएगा।
है ना। और फिर कितने महीने का आपको रेंट पे करना है, 3 मंथ्स का करना है तो 3 मंथ का कर दो। जैसे मैं इसमें एक सिंपल सा example लूँ, जैसे मैं कहूँ आपको कि 12,000 जो है ना रेंट है किसके लिए, एक साल का, ऐसे समझो कोई जगह का, ठीक है, या 1,20,000 मान लो, ठीक है, 12 महीने का रेंट है। तो एक महीने का रेंट कैसे निकाल लूँगा, 12 से डिवाइड करूँगा, और आपसे कोई पूछे 3 महीने का रेंट क्या दोगे, तो 3 से मल्टीप्लाई करूँगा, तो आ जाएगा answer 1 1 2 3 4, ठीक है ना। कितना आ जाएगा ये, 3 से मल्टीप्लाई होगा 1 2 3 4, 30,000 आ जाएगा 3 महीनों का रेंट। क्योंकि एक महीने का जब रेंट मुझे पता चल गया था उसमें कितना था, 10,000 था, है ना, 1,20,000 पूरे साल का, 12 महीनों के लिए हमें पता चल गया 1,20,000 है, तो एक महीने के लिए क्या होगा, डिवाइड बाई 12, तो कितना आ गया वो 10,000। 10,000 जो आया उसको 3 से करूँगा क्योंकि 3 मंथ्स का रेंट देना है, तो 30,000 हो गया। तो वही कहानी यहाँ पर है, ठीक है ना। तो अब इसका फ़ायदा क्या होगा, देखो हमारे पास ये ना 12 जो ये है ना, 3 4 द 12 और 4 से ये चला जाएगा, 4 3 द 12, 4 3 द 12 और ये 0, तो 5000 इंटू में 330, तो देखो 33 को 5 से करो आप मल्टीप्लाई easy करने के लिए, 5 3 द 15, 5 3 द 15 और 165 आ रहा है, और कितनी जीरोज हैं इधर 3 हैं और इधर कितनी है 1 है, तो कितना आ गया ये हमारे पास 16,50,000 रुपीज़ का जो है रेंट आपको देना पड़ेगा। आया समझ में? क्वेश्चन सिंपल था। अब जो मैं आपको यहाँ कह रहा था ना कि इसमें हमने इस तरीके से निकाल दिया, ये तो हमें पता चल रहा है ये इसकी हाइट लग रही है और ये क्या लग रहा है, इसका बेस लग रहा है। तो देखें ज़रा निकाल के 1/2 बेस इंटू हाइट वाले से, तो 1/2 जो है बेस कितना है इसका 120 और हाइट कितनी है 22, तो 2 1 1, तो देख लो यहाँ से भी कहानी वही आ रही है, ठीक है ना। तो कितना आ रहा है 1320। ये इस तरीके से इसलिए निकाल दिया क्योंकि तो डायग्राम से हमने पहचाना कि ये परपेंडिकुलर है, ये इसका बेस है, तो ये हाइट लग रही है, ये इसका बेस लग रहा है, ठीक है। लेकिन फिर भी जो आपको करना है इस टाइप के क्वेश्चन में, तो आप Herons Formula से ही निकालना, ठीक है ना। लेकिन मैंने फिर भी आपको बता दी बात कि इस तरीके से भी निकाल सकते हो। कईयों के मन में आता है कि 1/2 बेस इंटू हाइट से आराम से कर सकते हैं, क्योंकि ये डायग्राम से दिख रहा है हमें कि ये हाइट है, ये बेस है। समझ रहे हो इतनी बात या नहीं? ठीक है। अब जैसे कि मैंने आपको एक बार बताया था कि जो बेस है ना, बेस जो है हमारा, वो हम कैसे पता करेंगे कि कौन सा होगा हमारा, ठीक है। उसके लिए मैंने आपको बताया था क्या था कि 90 डिग्री के सामने जो होता है वो हाइपोटेनिस होती है और थीटा के सामने वाला क्या होता है, बेस होता है, ठीक है ना। अब यहाँ ऐसा कुछ पर्टिकुलर इसने बताया नहीं है कि ये हाइट है, ये बेस है, ठीक है। डायग्राम से तो पता चल रहा है, हमने कहा ये हाइट है, ये बेस है, तो उसके अकॉर्डिंग answer भी यही आ रहा है। ये देखो answer मैं कह रहा हूँ, मतलब कि एरिया वही आ रहा है जो यहाँ निकला हमारा, तो 1/2 बेस इंटू हाइट से भी वही चीज़ आ रही है, ठीक है। तो मैं ये चीज़ समझाना चाह रहा था कि कईयों के मन में आए तो ये चीज़ हो रही है क्या, हाँ हो रही है यहाँ पर, लेकिन आपको करना इसी तरीके से है। क्यों करना है, उसका कारण क्या है, क्योंकि यहाँ कुछ उसने अपने आप से नहीं बताया आपको, ठीक है ना, कि हाइट ये है, ये है, ये है, ठीक है ना। तो हम डायग्राम से पहचान रहे हैं, तो आपको इसी तरीके से करना है, नंबर आपको इसी तरीके के मिलेंगे, ठीक है। जबकि हमने देख लिया ये, क्योंकि ये तो मैंने आपको बताया था अगर कहीं पर हाइट है तो वो दोनों फॉर्मूले से answer आपका सेम आएगा, है ना, लेकिन उसने कुछ ऐसे मेंशन नहीं किया यहाँ, तो इसलिए हम वो चीज़ कर नहीं सकते हाइट वाला कंसेप्ट। हम सिंपली इसको Herons Formula से करते हैं, क्योंकि इसमें तो पता ही है साइड्स पता है, तो साइड्स के ऊपर ही है ये तो सारा, ठीक है। Okay ji, thank you.